फेफरों में पानी भर जाना, आप मरीज के चेस्ट का CT सकैन होने के बाद देखेंगे कि फेफरों में अगर पानी भर जाए तो वो CT सकैन में कैसा दिखाई देता है? अगर मरीज को खासी, सीने में दर्द और सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ज्यादा देर ना करें, तुरंट डॉक्टर को दिखाएं, अगर ऐसा ज्यादा दिन तक होता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दे की, फेफडों को दो भागों में डिवाइड किया जाता है, राइट और लेफ्ट फेफडे, यानि की लंग्स, लंग्स की दो लेयर होती है, पहली प्लूरल और दूसरी विसरल लेयर होती है, इन दोनों लेयर्स के बीच में, लूड यानि की पानी होता है, अगर ये पानी ज्यादा अमाउंट में फेफडों में भर जाए, तो उसे पानी भर जाना कहते हैं, जिसकी वजह से मरीज को खासी होती है, सीने में दर्ध होता है, और सास लेने में दिक्कत होती है, आप इस वीडियो में देख सकते हैं, कि किस तरह से सीने, यानी की चेस्ट के राइट साइड में पानी भरा हुआ है, और लेफ्ट साइड बिल्कुल क्लियर है अगर इसका समय से इलाज नहीं कराया जाता तो ये पानी धीरे-धीरे सीने के दोनों तरफ फेफरों में भर जाता है इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से फेफरों में पानी भर जाता है इसके लिए तुरंत दॉक्तर को दिखाना चाहिए वरना टीवी ज संद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू